नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। वैसे युवा जो भारतीय सेना, वायुसेना और नौसेना में अधिकारी बनने की चाह रखते हैं, उनके लिए सुनहरा अवसर है। दरअसल UPSC CDS 2024 के तहत संघ लोक सेवा आयोग द्वारा ऑफिसर के पदों पर भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती कुल चार पदों पर आई है, जिसमें भारतीय सैन्य अकेडमी Dehradun में 100 पद, भारतीय नौसेना अकेडमी Ezhimala में बत्तीस पद, वायुसेना अकेडमी हैदराबाद में बत्तीस पद, अधिकारी प्रशिक्षण अकेडमी चेन्नई पुरुष के लिए 275 पद और अधिकारी प्रशिक्षण अकेडमी चेन्नई महिला के लिए 18 पद रिक्त हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख 9 जनवरी 2024 है। हालांकि आवेदन में सुधार 16 जनवरी तक भी किए जा सकते हैं। इस भर्ती के लिए इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट upsc.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। चलिए अब हम जानते हैं इसके आवेदन शुल्क के बारे में। इस आवेदन के लिए आपसे दो सौ रुपये आवेदन शुल्क के रूप में लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार आरक्षित वर्ग से हैं उन्हें इसमें छूट दिए जाएंगे, उनसे किसी भी प्रकार के आवेदन शुल्क नहीं लिए जाने हैं। आइए अब बात करते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता के बारे में। तो बता दें कि इस आवेदन के लिए उम्मीदवारों को स्नातक पास होना जरूरी है। हालांकि नौसेना में जाने की इच्छा रखने वाले उम्मीदवारों के पास इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए और जो उम्मीदवार वायुसेना अकेडमी में जाने की इच्छा रख रहे हैं उनके पास स्नातक की डिग्री होने के साथ जरूरी है कि उन्होंने फिजिक्स केमिस्ट्री विषय के साथ बारहवीं पास किया हो। आइए अब जानते हैं उम्मीदवारों के उम्र सीमा के बारे में। तो इसके लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु 19 वर्ष निर्धारित की गई है, तो वहीं अधिकतम आयु 23 वर्ष निर्धारित की गई है। हालांकि जो उम्मीदवार ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी के लिए आवेदन करेंगे उनकी आयु 19 वर्ष से लेकर 24 वर्ष के बीच होनी चाहिए। उम्मीदवारों का जन्म 2 जनवरी 2001 से पहले ना हुआ हो और न ही उम्मीदवार का जन्म 1 जनवरी 2006 के बाद हुआ हो। इसके अलावा चयन प्रक्रिया और परीक्षा पैटर्न आदि से जुड़ी जानकारी आप इसके अधिसूचना में देख सकते हैं। इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आइए अब आखिरी में हम बात करते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे। लेकिन आवेदन करने से पहले एक बार इसके नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लें, जिसके बाद इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। आधिकारिक वेबसाइट का लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ आने के बाद सबसे पहले आवेदक खुद को रजिस्टर्ड करेंगे, उसके बाद आगे के आवेदन की प्रक्रिया शुरू करेंगे। हालांकि जिन उम्मीदवारों द्वारा पहले ही रजिस्ट्रेशन किया जा चुका है वो डायरेक्ट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद इसे सबमिट कर दे। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।